हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे थ्रेड एंगल एवं गहराई के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। और फ्रेंड्स, यहाँ से आपके दो से तीन मार्क्स पक्के आएंगे ही आएंगे, इसलिए इस वाले टॉपिक को आप अच्छे से याद कर लें। और जितने भी सारे प्रीवियस ईयर जो पेपर हुए हैं उन सभी में आप जाकर देख सकते हैं, वहाँ पे इस वाले टॉपिक से क्वेश्चंस भर भर के क्वेश्चंस पूछे गए हुए हैं। तो आइए फ्रेंड्स, अब यहाँ से स्टार्ट करते हैं, इस टॉपिक को समझते हैं। तो एक तरफ फ्रेंड्स दिया गया है थ्रेड, एक तरफ दिया गया है कोन और एक तरफ दिया गया है गहराई। तो गहराई तो कुछ कम पूछा जाता है, लेकिन ये जो कोन है यानी जो जो एंगल है वो पूछा ही पूछा जाता है। तो ये तीनों जो थ्रेड दिया गया इन तीनों के बारे में पहले देख लेते हैं। जैसे B S W thread, B S F thread, B S P thread, इन तीनों का जो कोण है वो कितना होता है, तो 55 डिग्री होता है, क्योंकि तीनों सेम है। वैसे देखने में भी आपको सिमिलर ही लग रहा होगा, बी एस बी एस से स्टार्ट हो रहा है, तो आप अच्छे से याद भी आराम से कर सकते हैं कि इसका जो कोण होगा वो कितना हो जाएगा, तो 55 डिग्री हो जाएगा। इसका जो गहराई दिया है वो भी सेम दिया गया है, आप देख सकते हैं। लेकिन ये जो कोण जो दिया गया है इसको तो आप अच्छे से याद कर लें, क्योंकि कोण पूछा ही जाता है। अब अगला देख लेते हैं मीट्रिक थ्रेड के बारे में। तो जो मीट्रिक जो थ्रेड होता है इसका जो एंगल होता है वो कितना होता है, तो 60 डिग्री होता है। अगला है स्क्वायर थ्रेड। तो जो स्क्वायर थ्रेड जो होता है उसका 0 डिग्री भी होता है या 90 डिग्री भी होता है, दोनों होता है। अगला है एकमी थ्रेड। तो जो एकमी थ्रेड होता है उसका जो एंगल होता है वो कितना डिग्री होता है, तो वो 29 डिग्री का होता है। और ये जो है एकमी थ्रेड, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि अभी अभी एक एग्ज़ाम हुआ था उन उसमें भी यहाँ से क्वेश्चंस पूछा गया हुआ था। लगभग हर एक एग्जाम में ही पूछा जाता है एकमी थ्रेड से, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला है बटरेस थ्रेड। तो जो बटरेस थ्रेड है इसका जो एंगल होता है वो कितना होता है, तो 45 डिग्री होता है। अगला है समलंबाकार थ्रेड। तो समलंबाकार थ्रेड का जो कोण होता है, जो एंगल होता है वो कितना होता है, तो वो 30 डिग्री होता है। अगला है वॉर्म थ्रेड। तो इसका कितना होता है, तो इसका होता है 29 डिग्री होता है। अगला है बी ए थ्रेड। तो जो बी ए थ्रेड है इसका कितना होता है, और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बी ए थ्रेड, तो इसका होता है 47.5 डिग्री होता है।
अगला है, अब दो लास्ट में जो दो बचे हुए हैं वो एक जैसे सिमिलर हैं, तो आप अच्छे से याद कर सकते हैं दोनों का कोण। अमेरिकन नेशनल स्टैंडर्ड थ्रेड और इंडियन स्टैंडर्ड थ्रेड कुछ सिमिलर जैसा लग रहा है नेम, तो आप याद कर सकते हैं दोनों का कितना होता है, तो दोनों का 60 डिग्री होता है। तो आई होप फ्रेंड्स ये वीडियो, छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। ये छोटा सा वीडियो आपके एग्ज़ाम, अगर आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं कोई सा भी, तो इस वाले वीडियो को आप एक बार देख कर ही जाएं। यहाँ से आपके 2 से 3 नंबर पक्के आएंगे ही आएंगे। या फिर अगर आप इस वीडियो को अच्छे से देखकर अच्छे से याद कर लेते हैं तो यहाँ से आपके 2 नंबर 3 नंबर पक्के हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा? अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सकते मिल सके। और फ्रेंड्स अगर आपको फ्री pdf चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। इसी वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन है वहाँ पे टेलीग्राम का आपको link मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। Thanks for watching.